पंजाब BJP ਦੇ ਨਵੇਂ ਬਣੇ ਇੰਚਾਰਜ vijay rupani chandigarh ਦੇ ਦੋ ਦਿਨ ਦੇ ਦੌਰੇ ਤੇ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮੁੱਖ ਦਫ਼ਤਰ ਵਿੱਚ ਕੋਰ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨਾਲ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਕਾਰਜਕਰਤਾ ਨਾਲ ਵੀ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ vijay rupani ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਅਗਲਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ 2024 ਦੇ ਚੁਣਾਵ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਨਾਲ ਹਨ ਤੇ ਲੋਕ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਨ ਕਿ 2024 ਦੇ ਚੁਣਾਵ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਬੀਜੇਪੀ ਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਬੀਜੇਪੀ ਸ਼ਕਤੀਸ਼ਾਲੀ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਬਣਾਏਗੀ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਵਧੇਗਾ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਸੁੱਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਾਲ ਆਪਣਾ ਜੀਵਨ ਬਤੀਤ ਕਰ ਸਕਣਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਅੰਦਰ ਡਰ ਹੈ, ਉਹ ਡਰ ਵੀ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਜਾਏਗਾ। ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਅਮਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਨਾਲ Gurminder Singh, MH One news, Chandigarh.
आज अमृतसर पुलिस ने एक दिल्ली हाई कोर्ट के नकली जज को गिरफ्तार किया है। दरअसल ये और कोई नहीं, अमृतसर के मजीठा रोड का रहने वाला मिशुदीर नामक युवक है, जो अपने आप को दिल्ली हाई कोर्ट का जज बता रहा था। वहीं मिशुदीर ने अपने इलाके के एसीपी नॉर्थ को फोन कर कहा कि वह दिल्ली हाई कोर्ट का जज बोल रहा है और अपने परिवार की सुरक्षा के लिए सुरक्षाकर्मी चाहिए और तुरंत वह सुरक्षाकर्मी उसके घर पर तैनात कर दें। जिसके बाद बातों को लेकर एसीपी नॉर्थ वरिंदर खोसा को उस पर शक हुआ, जिसके बाद वरिंदर खोसा ने एक टीम गठित कर मिशुदीर के घर भेजा और उसके बाद पाया कि मिशुदीर ना तो कोई जज है और ना ही कोई अधिकारी, जिसके बाद पुलिस ने मिशुदीर को दर्द बोच लिया। वहीं आज पुलिस ने मिशुदीर को अमृतसर कोर्ट में पेश कर दो दिन का रिमांड हासिल कर लिया है। ऐसे में मिशुदीर का कहना है कि उनके साथ सोशल मीडिया पर फ्रॉड हुआ था, जिस पर उन्हें हाई कोर्ट का जज बताया गया था, जिसके बाद वह दिल्ली हाई कोर्ट के जज की वेशभूषा में खुद ही आ गया। अब देखना होगा कि पुलिस इस नकली जज पर और क्या कड़ी कार्रवाई करेगी। वीडियो जर्नलिस्ट भरत के साथ ध्यानचंद, MH one prime, Amritsar.
Karnal के जिला सचिवालय में पहुंचकर नगरपालिका सफाई कर्मचारियों ने जोरदार तरीके से प्रदर्शन किया। बीते दिनों भी दीपावली पर्व पर सफाई कर्मचारी हड़ताल पर चले गए थे, जिससे शहर की सफाई व्यवस्था चरमरा गई थी। लेकिन सरकार के नुमाइंदों के साथ सफाई कर्मचारियों के नेताओं की बैठक हुई थी और बैठक में फैसला लिया गया था कि उनकी मांगें मान ली जाएंगी, लेकिन अब तक उनकी मांगें सरकार द्वारा नहीं मानी गई, जिसके विरोध में आज करनाल के जिला सचिवालय में पहुंचकर सफाई कर्मचारियों ने प्रदर्शन किया और सफाई कर्मचारियों ने मांग की अगर सरकार जल्दी उनकी मांगें नहीं मानती तो आने वाले दिनों में फिर से वह हड़ताल पर चले जाएंगे। बात अगर की जाए तो सफाई कर्मचारी कच्चे कर्मचारियों को पक्का करना और समान कम, काम समान वेतन समेत अपनी कई मांगों को लेकर जो है प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। और उनका साफ तौर पर यही कहना है कि अगर सरकार ने जल्दी उनके मांगे नहीं मानी तो एक बार फिर से वह हड़ताल पर चले जाएंगे। करनाल से MH One News के लिए कमल की रिपोर्ट।
हाल ही में हुए जिला पार्षद, ब्लॉक समिति और सरपंच पद के चुनावों में चुने गए प्रतिनिधियों से मिलने के लिए आज पंचायत मंत्री देवेंद्र बबली फरीदाबाद पहुंचे, जहां पर आने वाले समय में विकास को किस तरीके से गति मिले इसको लेकर तमाम सरपंच प्रतिनिधि और चुनिंदा प्रतिनिधियों से बातचीत की। वहीं इस मौके पर देवेंद्र बबली ने बताया कि पिछले दो साल लेट हुए चुनाव को लेकर विकास पूरी तरीके से थम गया है, ऐसे में उस विकास को गति देना बेहद ज़रूरी है। ऐसे में हाल ही में चुने गए पढ़े लिखे प्रतिनिधि कहीं ना कहीं विकास को आगे बढ़ाने का काम करेंगे। वहीं परिव-, वहीं, अ, अ, पंचायत मंत्री का कहना है कि विकास के नाम पर सरकार के पास ग्रांट के लिए बहुत पैसा है, ऐसे में विकास को नई गति देने के लिए एक शिक्षित और कर्मठ ईमानदार ऐसे प्रतिनिधि का की ज़रूरत है जो कि विकास को आगे बढ़ा सके। और इस बार के चुनावों में जिस तरीके के प्रतिनिधि मिले हैं वो कहीं ना कहीं इस पूरी कसौटी पर खरा उतरने का काम करेंगे जो विकास को लेकर के आगे बढ़ सके। वहीं, अ, पंचायत मंत्री का यह भी कहना है कि आने वाले समय में गांव के अंदर विकास की वो परिभाषा नज़र आएगी जो अब तक नज़र नहीं आई, क्योंकि इस बार के जो प्रतिनिधि हैं वो बेहद ही पढ़े लिखे और शिक्षित जो, अ, कहीं ना कर्मठ जो उम्मीदवार हैं वो कहीं ना कहीं इस बार प्रतिनिधि बने, बने हैं जो कि गांव के विकास को एक नई गति देने का काम करेंगे। फरीदाबाद से MH One Prime के लिए मुकेश राजपूत।
अब पंचायतों में होगा ई टेंडरिंग से काम, यह कहना है पं-, पंचायत एवं विकास मंत्री देवेंद्र सिंह बबली का। देवेंद्र सिंह बबली की माने तो आज चुने हुए प्रतिनिधियों को, नवनियुक्त सरपंचों को, जिला अध्यक्षों को यहाँ पे बुलाया गया था, जिला परिषद के अध्यक्ष-, अध्यक्षों को यहाँ पे बुलाया गया था और किस तरह से काम करना है, किस तरह से सरकार आपके ग्रामीण इलाकों के अंदर विकास करना चाहती है, जीरो टॉलरेंस नीति पर विकास करना चाहती है, इसके बारे में देवेंद्र बबली ने न केवल सरपंचों को बताया बल्कि जिला अधिकारियों को भी निर्देश दिए कि प्रदेश सरकार की जीरो टॉलरेंस नीति को फॉलो किया जाए, जिसके तहत प्रदेश सरकार द्वारा जो भी राशि ग्रामीण अंचल के लिए, अ, भेजी जाती है वो कहीं ना कहीं सकारात्मक तरीके से खर्च की जाए। हालांकि इस पूरे मामले में सरपंचों ने भी इस प्रक्रिया को बेहतरीन बताया और ये बताया कि ई टेंडरिंग से भ्रष्टाचार के मुद्दों पर लगाम लगाई जा सकेगी। कैमरामैन जितेंद्र शर्मा के साथ Neeraj Vashisht, Gurugram, MH One News.
कांग्रेस सरकार का आज हिमाचल प्रदेश में सत्ता का दूसरा दिन और दूसरे दिन ही विपक्ष ने पत्रकार वार्ता के माध्यम से सरकार को घेरने का पूरा प्रयत्न किया। उन्होंने कहा कि जो भी फैसले सरकार कर रही है वो कहीं ना कहीं जन विरोधी फैसले हैं। जिस तरह से एक अप्रैल के बाद जो रिव्यू करने की बात कांग्रेस सरकार ने की है तो उसको लेकर लगातार विपक्ष जो है वो पूरी तरह से आक्रामक दिख रहा है और उनका साफ तौर पे कहना है कि जो मैंडेट जनता ने दिया वो उसे स्वीकार करते हैं और हार के आंकलन का जल्द बैठक के माध्यम से जानकारी ली जाएगी कि हार के कारण क्या रहे। और साथ ही साथ उन्होंने ये कहा है कि यदि अटल रोहतांग टनल पे वाजपेयी के नाम के साथ कोई भी छेड़खानी की जाती है तो उसे कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, एक जन आंदोलन खड़ा किया जाएगा ताकि जो छेड़खानी करेंगे उसे जो है वो रोका जा सके। बहरहाल देखने ये होगा कि जहां एक और कांग्रेस सरकार के दूसरे दिन के कार्रवाई से जो है विपक्ष कहीं ना कहीं बौखलाहट में दिख रहा है, उसको लेकर क्या कुछ आगे रणनीति रहती है। मैं अपने सहयोगी पुष्पेंद्र चौधरी के साथ Sunil Parmar, MH one prime, Shimla.
Ankita Bhandari की जघन्य हत्या के बाद उत्तराखंड नहीं पूरे देश में आक्रोश देखने को मिला था। लोगों ने आरोपियों को सख्त से सख्त सजा देने की मांग की थी। वहीं विपक्ष भी लगातार इस मामले में सरकार को घेरने का कोई भी मौका नहीं छोड़ रहा है। विपक्ष साफ तौर पर आरोप लगा रहा है कि सरकार इस मामले में आरोपियों को कहीं न कहीं बचाने का कार्य कर रही है। वहीं उत्तराखंड के कैबिनेट मंत्री गणेश जोशी ने विपक्ष को राजनीति नहीं करने की नसीहत दी है। वहीं जांच अधिकारी जीआरपी डीआईजी रेणुका ने बताया कि एसआईटी द्वारा लगभग इस मामले में जांच पूरी कर ली गई है और इस हफ्ते चार्जशीट दाखिल कर दी जाएगी। कैमरा पर्सन के साथ मैं विकास कर MH one prime Haridwar.
Rahul Gandhi की भारत जोड़ो यात्रा जब हरियाणा में आएगी तो उसको लेकर के हरियाणा कांग्रेस पूरी तैयारियों में लगी हुई है। 21 दिसंबर को हरियाणा में के नूह में हाँ, ये भारत जोड़ो यात्रा आएगी और उसको लेकर के सभी नेताओं की, कांग्रेस नेताओं की ड्यूटी लगाई गई है। इसको लेकर के मंगलवार को 15 जीआरजी जो कांग्रेस का वार रूम है वहां पर एक बैठक की गई। लंबी बैठक में सभी पदाधिकारी मौजूद थे, सभी कार्यकारी अध्यक्ष, प्रदेशाध्यक्ष समेत केंद्रीय जो इनके प्रभारी हैं हरियाणा कांग्रेस के शक्ति सिंह गोहिल, वो भी मौजूद रहे, रणजीत सुरजेवाला भी मौजूद रहे, इसके अलावा कई और नेता भी यहाँ पर मौजूद रहे। तो किस तरह से रूपरेखा होनी है, कहाँ पर ठहराव होगा, कहाँ पर किसके ऊपर खाने पीने की जिम्मेदारी होगी, मीडिया मैनेजमेंट से लेकर के लोगों के मैनेजमेंट किस तरह से करनी है, नेता जो आएंगे उनकी मैनेजमेंट कैसे करनी है, इस तमाम चीज़ों को लेकर के सभी की अलग-अलग ड्यूटियां लगाई गई हैं और इन चीज, सब चीज़ों को लेकर के चर्चा हुई। और ये कहा जा रहा है कि हरियाणा में एक बहुत अच्छे तरीके से भारत जोड़ो यात्रा को रिस्पांस दिया जाएगा और हरियाणा कांग्रेस इसी में जुटी हुई है। इससे पहले भी एक बैठक की गई थी और अब दूसरी बैठक करके इसे अंतिम स्वरूप दिया गया है और इसके बाद अब सभी पदाधिकारियों को कह दिया गया है कि वो अपने अपनी कार्य जो है इस पूरे जो यात्रा है उसकी तैयारियों में करना शुरू कर दें। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा पिछले करीब सौ दिन से चल रही है। सोलह तारीख को सौ दिन इसके हो जाएंगे और फिर उसके बाद हरियाणा में एक घुसेगी, हरियाणा के बाद फिर से दिल्ली और फिर से हरियाणा में ये यात्रा पहुंचेगी, फिर हरियाणा से पंजाब होते हुए पठानकोट होते हुए कश्मीर में ये जाकर के ख़त्म होगी। तो इस पूरे यात्रा में जगह-जगह स्थानीय नेता, कांग्रेस के नेता जुड़ रहे हैं और अब जब हरियाणा में आएगी तो हरियाणा के नेता इसे और भी भव्य बनाने की कवायद में है। दिल्ली से कैमरामैन आदित्य के साथ Nitin Dhiman, MH one news.